Deadpool and Wolverine movie release होने के बाद क्या ये कहा जा सकता है कि MCU is reviving? चलिए जानते हैं। तो हाँ भाई MCU की much awaited movie Deadpool and Wolverine release हो चुकी है, जहाँ पे भाई जैसा ट्रेलर में जो स्टोरी बताई जा रही थी स्टोरी बिल्कुल वैसे ही है, जहाँ पे भाई Deadpool को उसके यूनिवर्स को बचाना है, जो कि भाई वो बिल्कुल अकेले नहीं कर सकता। तो उसे चाहिए रहता है एक साथी एंड वो निकल जाता है एक परफेक्ट पार्टनर को ढूँढने, जो कि ऑब्वियसली वुल्वरीन है। जैसा कि ट्रेलर से ही हिंट मिल गया था कि वुल्वरीन के एक से एक वेरिएंट हमें इस मूवी में देखने को मिलेंगे। वहीं पे ये बात सच भी होती है, जहाँ पे भाई लिटरली Deadpool हर एक यूनिवर्स में जाके एक परफेक्ट वुल्वरीन की तलाश कर रहा होता है। लेकिन खैर, इंसान परफेक्ट नहीं होता, ये तो फिर भी म्यूटेंट है। Deadpool को जैसा उसे चाहिए था वैसा वुल्वरीन मिलता भी है, लेकिन इस वुल्वरीन को इसके यूनिवर्स में कोई भी पसंद नहीं करता, क्योंकि भाई पास्ट में ये वुल्वरीन कुछ ऐसा किया होता है जिससे ये वुल्वरीन बहुत ही ज्यादा गिल्ट में है। एंड यस, टीवीए में वुल्वरीन को पेश करने के बाद दोनों वहाँ वेल स्पॉइलर अलर्ट प्रून हो जाते हैं और वो वॉइड में जाके मिलते हैं कैसेंड्रा नोवा से। भाई मूवी की मेन मेन चीज आपको बताऊँ तो एक्शन सीक्वेंस लाजवाब है एंड इन सीक्वेंस पे जो ब्रूटैलिटी दिखाई गई है ऐसा MCU में आपने नहीं देखा होगा। एंड यस, वुल्वरीन को हम जाने ही जाते हैं उनके ब्रूटैलिटी के लिए, बट Deadpool भाई लिटरली आपके दिल पे छा जाएगा। उसकी कॉमिक टाइमिंग, उसकी फोर्थ वॉल को ब्रेक करके ऑडियंस से बात करना, भाई वुल्वरीन के दिमाग की हटा ही देता है वो, इतना बोलता है इस मूवी में। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यहाँ मैं सिर्फ रायन रेनॉल्ड्स और ह्यू जैकमैन की बात करूंगा, बिकॉज पूरी मूवी दोनों के इर्द गिर्द ही घूमती है। जहाँ पे भाई अब अगर आप Deadpool के फैन हो तो थिएटर से बाहर निकलोगे तो आप रायन रेनॉल्ड्स के फैन हो जाओगे। लिटरली इतनी अच्छी एक्टिंग की है उन्होंने, उनकी मस्ती, उनके इमोशंस सब आपको अच्छी लगेगी। ह्यू जैकमैन की बात करें तो यस भाई बंदे का रोल ही ऐसा है कि 24/7 उन्हें गुस्सेल मोड में ही रहना है, लेकिन ऑब्वियसली भाई वुल्वरीन है एंड इमोशंस ना हो ऐसा कैसे होगा। इमोशंस का भी एक प्रॉपर मिक्सचर डाला हुआ है इस मूवी में। एक सीन में जहाँ पे वो एक्स ट्वेंटी थ्री के साथ बैठे रहते हैं, अब वो जो सीन है इमोशनल के मामले में आप फील कर पाओगे कि बंदे का पास्ट बहुत ही ट्रेजिक है। And yes, not to forget the special cameos, भाई कम ऑन, क्योंकि ये एक मल्टीवर्स मूवी है तो ऐसा होगा नहीं कि कैमियोज ना रहे। बट यस, MCU अपने मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस से सीख रहा है कि how not to manage cameos. जो फर्स्ट कैमियो आता है वो बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है एंड वो देख के आप अपनी कुर्सी से उछल पड़ोगे। बाय द वे, कैमियोज तो सभी अनएक्सपेक्टेड थे, एक आध को छोड़ के। ये सारी चीजों की वजह से ही मूवी फन और एंगेजिंग लगती है, बट भाई स्टोरी लाइन वाइज आपको कुछ देखने नहीं मिलेगा, या मैं कहूँ कि स्टोरी लाइन बहुत ही पुअर है। मूवी की एग्जीक्यूशन की आई वुड से कि अच्छी है, लेकिन भाई जो टिपिकल सुपर हीरोज मूवी का क्लाइमैक्स होता है, जो कि होता है कि हीरो विलन से लड़ेगा, वैसा इस मूवी में खैर, आप देखो मूवी आप समझ जाओगे। एंड यस मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहूँगा कि Deadpool & Wolverine के साथ MCU has revived, but it's reviving. And MCU के फ्यूचर प्रोजेक्ट से ये डिसाइड करेंगे कि MCU का फ्यूचर कैसा होगा। एंड यस, जाते जाते ये कहना चाहूँगा कि Peter saves the day for Deadpool & Wolverine. आपने अगर ये मूवी देखी है तो आपको ये मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट में बता देना। और हाँ, ऐसी movies and series reviews, recommendations और सुपर हीरो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।